हैना होरका शेस्ट रिपब्लिक की रहने वाली थी, वह 57 वर्ष की थी और बैंड एसोनन्स की गाएका थी उसका टीका करन नहीं हुआ था और वह टीका नहीं लेना चाहती थी हालाकि उन्हें कुरोना हो गया और उनका निधन हो गया क्या हुआ उन्होंने जान बुझ कर खुद को संक्रमित किया था मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ शेस्ट रिपब्लिक में कुरोना के मामलों की संख्या बढ़ रही है इसलिए देश ने फैसला किया है कि मॉल, स्विम्मिंग पूल, थेटर, आधी में जाने के लिए उन्हें पूरी तरह से टीका करन करना होगा जो लोग हाल ही में कोरोना संक्रमित से उबरे है और टीका नहीं लिया है उन्हें भी अंदर जाने दिया जाएगा यही कारण है कि हाना को टीका नहीं लेना चाती थी वह कोरोना से संक्रमित होना चाती थी ताकि वह इंसानों में जा सके हाना के पती और बेटे जान रेक दोनों को टीका लगवाया गया था लेकिन फिर भी क्रिस्मस के दौरान वे संक्रमित हो गए और उन्हें क्वारंटेन किया गया हाना जो संक्रमित नहीं थी उनके द्वारा क्वारंटेन के लिए कहे जाने के बावजूत उनके करीब रही उसे समझाने में उन्हें काफी मुशक्कत करनी पड़ी वस्तानों में प्रवेश के लिए संक्रमित होना चाहती थी उनके संक्रमन के पावजूद हाना ने अपनी सामाने गतिविद्या जारी रखी इस तरह वह भी संक्रमित हो गई दुख की बात है कि उसका निधन हो गया हाना ने अपने निधन से ठीक दो दिन पहले ओन लाइन लिखा था कि वह वाईरस से संक्रमित थी लेकिन वह बज गई लेकिन ये बहुत मुश्किल था अब वह कहीं भी जा सकती है उसके बेटे के अनुसार बरने से पहले हाना पूरी तरह से ठीक हो गई थी उसे पीट में तेज दत का अनुबा हुआ और वह 10 मिनिट के लिए लेटना चाती थी उसके दिल ने धड़कना बंद कर दिया और वह मर गई क्या हुआ यह पता नहीं चला हाना समझाने के बावजुद नहीं मानी एक टीका करन विरोधी नेता नहाना को जान बूझ कर संक्रमित होने के लिए प्रभावित किया था जब पिता और पुत्र संक्रमित हुए तो वह जान बूझ कर उनके करीब गई उनके द्वारा उसे दूर रहने के लिए कहने के बावजुद क्योंकि उसे टीका नहीं लगवाना था लेकिन वह संक्रमित होना चाहती थी उसे अपने परिवार से ज़्यादा टीका विरोधी लोगों पर ज़्यादा भरोसा था बेटे ने कहा कि उसका दिल तूड़ गया है लेकिन वह फिर भी इस कहानी को साजा कर रहा है कि डॉक्टरों, नर्सों और सरकार को संक्रमन से जूजना पड़ रहा है और लोगों को टीका लगवाने के लिए परोच्चाहित कर रहे है कई लोग उन्हें नजर अंदास करते रहते हैं लेकिन मुझे उमीद है कि मेरा अनुभव लोगों को टीका करन के लिए परोच्चाहित करेगा